Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to insert multiple documents using Mongoose in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा on MongoDB tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। ऑलरेडी बहुत सारे ऑसम वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ गाइस, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट गाइस, तो आज मेरा थर्टींथ वीडियो होने जा रहा है जहाँ हम ये देखेंगे how to insert multiple documents using Mongoose. जी हाँ गाइस, अभी तक हमने समझा mongoose कैसे रिक्वायर करना है, कैसे कनेक्शन इस्टेब्लिश करना है, कैसे डेटाबेस क्रिएट करना है, स्कीमा को कैसे डिफाइन करना है, मॉडल क्या होता है, डॉक्यूमेंट कैसे इंसर्ट करना है। हमने उसमें async await with the help of error handling, try and then catch की मदद से हमने बहुत कुछ ऑसम सब कुछ देख चुका है, ठीक है। लेकिन गाइस आज हमें ये देखना है कि इसमें एक प्रॉब्लम है एंड that is कि हम सिर्फ एक बार में एक ही डॉक्यूमेंट को इंसर्ट कर रहे थे। आई I mean mean, अगर मैं आपको अपने कॉम्पास पे लेके चलता हूँ, आप देख सकते हो एक बार में एक ही, एक बार में एक ही। कल के दिन let's say guys मुझे तीन डॉक्यूमेंट्स एक साथ, सिर्फ तीन नहीं, मतलब चाहे वो हज़ार हो, चाहे वो सौ हो, चाहे जितने भी हो, लेकिन एक से ज़्यादा हो, एक से ज़्यादा it means multiple वो हो ही गया। तो वो हम किस तरीके से कर सकते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। And believe me guys it's super duper easy, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो पार्ट है इसको मैं एज it is ही रखता हूँ, इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। चलो ठीक है, देखिए इसको मैंने करना है कॉपी, इस तरीके से इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं चल के पेस्ट कर देता हूँ। देखो ये तो था आपका रिएक्ट प्लेलिस्ट, यहाँ पे भी आप देख सकते हो गाइस रिएक्ट प्लेलिस्ट, ठीक है। सो गाइस अभी मुझे क्या करना है, खाली इनका ये जो प्लेलिस्ट बेसिकली डॉक्यूमेंट का जो ये नाम है ना, मुझे खाली वो चेंज करना है। सो let's say कि मेरे पास ऑलरेडी नोड एंड रिएक्ट तो हो चुके हैं, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको मैं लिख देता हूँ इस तरीके से जे एस, बेसिकली जावास्क्रिप्ट। तो मैं यहाँ पे चल के इसको कर देता हूँ इस तरीके से जावास्क्रिप्ट, ठीक है। मतलब मुझे अब जावास्क्रिप्ट के प्लेलिस्ट को भी ऐड करना है एंड जो जावास्क्रिप्ट आता है वो आपका फ्रंट एंड में आ जाता है, ठीक है। So front end and JavaScript के ऊपर तो गाइस मैंने 150 प्लस वीडियोस अपलोड किए आपके एडवांस से लेके ECMAScript 2015 से लेके आपका बेसिक से लेके ना जाने कितने प्रोजेक्ट्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर चेकआउट कीजिए, ठीक है। Thapa Technical ट्रू एकदम परफेक्ट। यहाँ पे इंस्टेड ऑफ रिएक्ट, ये तो मोंगो डीबी तो हमने अभी तक किया ही नहीं ना, सो कैमल केस कन्वेंशन ना, M should be a small Mongo, ठीक है। इस तरीके से लिखना है आपको सिंपल। ऑल राइट now अब देखो एक दो, चलो एक काम करते हैं, mongoose को भी मैं ऐड कर देता हूँ, कॉपी करता हूँ, पेस्ट, एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक काम करता हूँ mongoose, ठीक है, इस तरीके से mongoose प्लेलिस्ट, एंड यहाँ पे गाइस जो मेरा नाम होगा it should be a mongoose, ठीक है। सो mongoose इस तरीके से लिखा, mongoose जेएस रहने देता हूँ। यहाँ पे भी तो मुझे मोंगो करना पड़ेगा, मोंगो डीबी ना कि जेएस। इसको हटाता हूँ, ये मेरा बैक एंड नहीं, ये मेरा है बेसिकली दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर रहा हूँ by simply control and then D, क्योंकि दोनों के दोनों डेटाबेस के अंदर आते हैं। This is it. फिलहाल इसके अंदर अभी खाली दस वीडियो है एंड ये तो मेरा अभी I think पांचवा वीडियो होने, I think fourth video है इसका, ठीक है। तो सिंपली इस तरीके से मैं लिख देता हूँ Thapa Technical, Thapa Technical true. एक काम करता हूँ, मैं एक और ऐड कर रहा हूँ, जी हाँ गाइस मैं एक और ऐड कर रहा हूँ क्योंकि अभी तक हमने एक्सप्रेस ऐड नहीं किया। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो mongoose है ठीक है, इसको हटा के मैं एक्सप्रेस लिख देता हूँ। एंड यहाँ पे जो Mongoose था उसके बदले मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ एक्सप्रेस जेएस। अगेन आपका ये जो एक्सप्रेस है गाइस, ये आपके बेसिकली बैक एंड के अंदर आता है सिंपली, ठीक है। ये एक्सप्रेस के अंदर भी बहुत वीडियोस आपको मिल जाएंगे, 20 plus videos. Thapa Technical true, this is it. So guys basically हमने चार डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किए, एक, दो, तीन एंड then चार, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है, देखो इससे पहले मैं क्या कर रहा था कि मेरा ये जो प्लेलिस्ट का नाम है, I mean sorry मेरा ये जो डॉक्यूमेंट का नाम है, उस डॉक्यूमेंट को ले रहा था मैं, डॉट सेव मेथड को कॉल कर रहा था। अब हमारे इस केस में तो चार चार डॉक्यूमेंट्स हो गए। अब मैं क्या हर एक के लिए ये सेम पीस ऑफ कोड को क्या इस तरीके से copy and then paste, copy and then paste, React के बदले JS playlist, Express playlist and then ये मोंगो, ऐसा तो मैं कर नहीं सकता ना। हालांकि कर सकते हो आप, बट वो फायदा नहीं है, ठीक है। तो एक ऑसम तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखो हमने हमारे इस प्लेलिस्ट में गाइस, आपको याद है मैंने आपको बताया था, कहाँ गया इस जगह पे इंसर्ट क्वेरी, ये सॉरी यहाँ पे क्रिएट और इंसर्ट डॉक्यूमेंट्स इन कलेक्शंस। यहाँ मैंने आपको दो तरीके बताए थे, या तो सिंपली इंसर्ट वन और दूसरा क्या था इंसर्ट मेनी। तो मैं यहाँ पे चलूंगा इस तरीके से इंसर्ट एंड then many पे मैं जाऊंगा इंसर्ट, इस तरीके से इंसर्ट मेनी पे जाना। Basically it takes an array, ये बेसिकली नाउ इसके अंदर हम पैरामीटर पास करेंगे जो कि गाइस एक एरे ले रहा होता है, ठीक है, जिसमें गाइस हमें एरे कुछ स्टोर करना रहता है, ठीक है, I mean array पास करना रहता है। तो ये सब कुछ जितने भी डॉक्यूमेंट्स हमने क्रिएट किए इन सबको गाइस अब एज एन एरे यहाँ पे हमें पास कर देना सिंपल इस तरीके से। जेएस प्लेलिस्ट, इसको कॉपी करो मोंगो प्लेलिस्ट, इसको कॉपी करो आपका Mongoose प्लेलिस्ट, एक सेकेंड, एंड यहाँ पे जाके गाइस आपको express comma and then paste, this is it guys. इतना ही करना था और कुछ नहीं, uh, थोड़ा सा कम। All right guys, I hope देखो कितनी easily instead of save we will now use insert many method and उसके अंदर हम guys as an array parameter pass कर रहे हैं एंड उसके अंदर गाइस आप देख सकते हो जो भी मैं एलिमेंट्स पास कर रहा हूँ वो बेसिकली मेरे डॉक्यूमेंट्स के नेम्स में पास कर रहा हूँ। सो, इस तरीके से बहुत ईजीली अब मैं गाइस मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स को इंसर्ट करवा सकता हूँ अपने कलेक्शंस के अंदर एंड जो डेटा आएगा गाइस वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा एंड वो हम यहाँ पे देख सकेंगे, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ and I really hope guys आपको बहुत पसंद आया होगा ये, है कि नहीं। एंड सिंपली आपको पता चल गया ना इंसर्ट मेनी के अंदर आपको स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करना है एंड स्क्वायर ब्रैकेट मतलब एरे एंड उसके अंदर जो हम वैल्यू पास कर रहे हैं बेसिकली वो हमारे डॉक्यूमेंट्स के नेम से। आप चाहे जितना भी क्रिएट करो आपको एक एक करके यहाँ पे बस आपको उसको पास कर देना है। This is it. Control S save करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ, रन करता हूँ एंड एक सेकेंड गाइस एक एरर आ रहा है, React playlist is not defined and वो ऑल राइट गाइस देखो अब यही मैं आपको बताने वाला था, सॉरी सॉरी देखिए मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले, अगर यहाँ पे रिएक्ट प्लेलिस्ट है तो मैं क्या अब एक्सप्रेस, क्या मैं Mongoose करूंगा? नहीं नहीं। अब ये जो इंसर्ट मैंने ये जो मेथड है गाइस वो बेसिकली हमें मिल रहा होता है इन this class, ये वाले प्लेलिस्ट क्लास में, ठीक है, ये मॉडल हमें प्रोवाइड करवा रहा होता है। तो इस प्लेलिस्ट को मुझे कॉपी करना है एंड इंस्टेड ऑफ ये जो रिएक्ट प्लेलिस्ट था उसको मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। This is it.
तो इससे पहले जो सेव मेथड था वो इंडिविजुअली हमारे जो डॉक्यूमेंट्स के नेम हम क्रिएट कर रहे हैं उसके अंदर था वो, बट नाउ ये जो इंसर्ट मेनी है वो बेसिकली हमारे ये जो मेन क्लास है प्लेलिस्ट जो कि हमें यहाँ से मिल रहा था, हमारा जो कलेक्शन है उसके अंदर ये मेथड है इंसर्ट मेनी, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, तो इसको गाइस क्लोज कर देता हूँ, सी एल एस यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आ गए। अब मैं अगर यहाँ पे लेके चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए एक दो तीन चार जस्ट मैंने अभी क्रिएट की थी, बाकी के दो ऑलरेडी पहले से थे। सो गाइस आपको कैसा लगा आज का वीडियो? था ना एकदम ऑसम। ऑलराइट गाइस, तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। गाइस अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा हर जगह शेयर कर दीजिएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप है। एंड बताना चाहूँगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。